नमस्कार दोस्तों सागत है आप सभी का वाइफरेंग सिक्योर्टी में दोस्तों NVR और DVR में जो बेसिक डिफरेंस है वो आप लोग समझ रहे होगा लेकिन जो में डिफरेंस है जिसको समझना बहुत ही जरूरी है जिसके कारण से आखिर NVR में ऐसी क्या टेक्नलोजी और DVR में जो क्वालिटी है वो आपको NVR में ज्यादा बैस्ट मिलता आखिर क्यों में डिफरेंस क्या है यह किसी को नहीं पता ना है किसी वीडियो में मैंने देखा न सुना ना डिस्क्राइब कहीं पर हुआ है इसलिए मुझे लगा कि इस पर मुझे वीडियो बनानी चा सिर्व यह सब भी डिफरेंस नहीं यह कम वायर लगता है इसमें ज्यादा लगता है लेटेस्ट टेक्नलोजी यह सारी चीजें चले ओवर्राल समझ में आती लेकिन में डिफरेंस क्या है काम करने का तरीका क्या है और DVR क्यों बंद होने वाली यह आप समझ लिजिए कि ले आप समझाना चाहें तो आसाने से आप समझा सकें कि NVR और DVR में डिफरेंस क्यों आया किस कारण से आया और किस तरह से यह काम करता है चैनलों को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा चलिए शुरू करते हैं पहले हम लोग DVR के पहले मैं सेर कर लेता हूं दीकि DVR क्या है लोग प्राइस यानि कि लोग प्राइस कम प्राइस में आपको DVR में जो कैमरी वगरे यूज होते हैं वह आपको 700, 800, 900, 1000 मीनिमम मान के चलिके 600 में आपको जो है एक अच्छा 600 में एक बढ़िया ब्रैंड के एक मेगा पिक्सल के आपको मिल जाएंगे आपका एनलोग में आपका DVR में जो सपोर्ट होता है मगर IP कैमरे थोड़े थोड़े कोस्टली होते हैं तो इस पर बाद में बात करते हैं यहाँ पर आपका DVR का जो यह एक पॉजिटिव साइट इसके बाद जो टेक्निकल एवर्नेस यानि कि यह इस् समझाना आपको और टेखनिकल इस भी नहीं आते हैं बहुत कम आते हैं और आपको टेक्टिशन भी आen से मिल जाते हैं जो यह काफी लंबर समय से चलते आ रहा है तो यह जो है असान हो जाता है टेक्निकल इशोज जो भी है उसमें कम आता है लेकिन इसके बाद वाइरिंग अगर देखेंगे तो सिंपल वाइरिंग है वाइरिंग में भी कुछ नहीं है सिंगल हर क्यामरा से सिंगल वायर आपको करना होता है हाला कि 311 में माइक का वायर आता है अलग से तो यह सारी चीजे जो है आपको पैकेज मिलता है और आसानी से आप कर सकते हैं इसका वायरिंग जो सिस्टम है इसके बाद जो है इसके बारे बात करो कि बहुत सारे जो लोग है जो कस्टमर है जो पीपल है उनको प सेल करना ज्यादा आसान होता है, यह सारे जो हैं DVR के positive side है, मगर negative side में बता हूँ, तो यह old technology हो गई, और यह अब धीरे धीरे इस technology का काम जब वो कम हो जाएगा, और आपको नया NVR में shift होना पड़ेगा, यह जो time है, पूरी तरह से NVR में shifting का time है, इसलिए DVR थोड़े बहुत लगेंगे, लेकिन नहीं सारे analog IP camera जो हैं वो install करवाएंगे, या NVR लगवाएंगे, DVR नहीं लगवाएंगे, quality issues हैं, देखें, 2 megapixel, 5 megapixel, 8 megapixel तक जो आप जाते हैं, यहां तक जो camera है, यह आप analog में जो है, DVR में जो है, यह system को use होता है, लेकिन आप समझे कि जो आपका camera जो वीडियो जो है, आपका DVR तक, तो यहां पर जो है, यही आप अगर IP में जाएंगे, तो यहां पर quality issues आते हैं, extra use of wire है, बेवज़ा wire जो है, देखें कोई जरूत नहीं है, आपका हर camera में solar camera है, तो solar wire जो है, आपका DVR तक जाए, आपका NVR में जो है, जरूरी नहीं है, DC connector में बार बार जो है, टेपिंग करना पड़ता है, जो है बार बार blur आता है, यह सारे चीज़ें आती है, connector खराब हो जाता है, यह सारे issues आपको NVR में, IP camera में नहीं आएंगे, लेकिन यहां पर यह आती है, इसलिए यह older technology है, दूसरा, एक basic difference, जो कि आपनों को नहीं पता हो DVR काम करें, DVR के अंदर एक chipset होता है, आपका जो camera होता है, analog HD camera या analog camera जो पराणा older technology को CVBS out वाले जो camera थे, इसमें जो काम करने का तरीका होता है, वो simple होता है, बस camera जो है, video signal देता है DVR को, DVR अपनी capacity के हिसाब से जो है, वो उसी camera में जो अलग-अलग quality को जो है, quality मिलेगी, एफपेस की बात हो जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें होते हैं, जो कि आपके DVR पर नेवर होता है, camera का कोई रोल नहीं होता है, DVR अगर अच्छा नहीं हो तो camera आपका 8 megapixel भी हो, quality आपको नहीं आएगी, इसलिए यहाँ पर DVR का एहम रोल हो जाता है, लेकिन चीप सेट का काम जो है, जो चीप सेट होते है, जो आपका quality को गैदर करता है DVR में, और अपने साफ से जो produce करती है, डिस्पले में DVR, NVR में जश्ट उलता है, NVR को कुछ नहीं करना, NVR बस एक screen जैसा है, simple सा काम करता है, recorder जैसा काम करता है, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है, camera जो है, अपने quality एक अनुसार जो है, वीडियो को footage जो है, अपने साफ से वो बनाती है, उसके अंदर एक chipset होता है, वो अपने साफ से quality को बनाया, और वो land wire के थूर, ethernet wire के थूर, आपके NVR को transfer कर दिया, जो मिला, NVR बस उसको record कर दिया, hard disk में, और आपको display मिल गया, monitor या TV में, यह सारी चीज़ें होती है, यहाँ पर camera आपके आधार पर होता, camera आपका face detection वाला, तो face detection का का काम करेगा, camera अगर आपका people counting वाला है, तो people counting वाला काम करेगा, यह सारी camera की specification पर काम करती है, NVR की नहीं, NVR में बस जो है power होने चाहिए कि camera जितने transfer कर सकता है, जितना Mbps पर उसकी capacity होने चाहिए NVR में, बस इतना काम है, पूरी तरह से अलग difference है, दोनों का काम करने का तरीका, यह एक main difference है, इसके बाद NVR जो है, आपका latest technology है, future technology है, यह आपको ले के चलना होगा, अगर आपको इसके बारे में जादा नहीं पता है, तो आपको सीखने होंगे, हम future यह चलने वाला है, और wireless option पर ज्यादा काम हो रहा है, यह हो गया, इसको system flexibility, system flexible है, आप अलगले तरह के camera जो इसमें use कर सकते हैं, यह सारे चीज़े हैं, आपका wire के बार में बात करों, तो wire भी काफी कम इसमें use होता है, आप अगर 4 या 5 wire को जो है, आप एक switch से connect कर लो, वह खर्च होता है, वो आपका कम हो जाएगा, और काफी एन्वल मेंटनेस वगर एम से वगर इसमें जादे नहीं है, इसमें RG45 connector होता है, जो कि लूज नहीं होता है, लूज होगा तो यह वीडियो आएगा नहीं, और वीडियो अगर सही होगा, तो वीडियो आ जाएगा, इस तो NVR, DVR की यह सारे डिफरेंस हैं, हाला कि और भी बहुत तरह के डिफरेंस हैं, जिसको कि हम लोग वीडियो पर जो है, जितने वीडियो बनाएंगे, उस हिसाब से हम लोग बात करते रहेंगे, ज्यादा समझ में आएगा, लेकिन जो में डिफरेंस वो यह है, और यह कैमरे में कम क्वालिटी आएगा, DVR का बढ़ियां, हैवी लेवल का DVR होगा, तो वही कैमरा ज्यादा हैवी क्वालिटी आपको देगे, मकर NVR में इसा नहीं है, जो IP कैमरे पर निरवर होता है, क्वालिटी NVR पर नहीं है, बस NVR में MBPS का आपको धियान रखना होगा, कि उ उमिद करता हूँ, यह आपको काफी आसानी से मैंने समझाने के कोशिस किया, और समझ में आपको आ गया होगा, चैनल को सब्सक्राब जरू कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक जरू कर दीजिएगा, धन्यवाद.